BHDS, ठीक है, आज जो आज की जो बुक है BHDS 184 radio lekhan, chapter number या कैसे इकाई नंबर या यूनिट नंबर हम कहें सेवन, और इस यूनिट नंबर सेवन में हम रेडियो नाटक के बारे में देखेंगे। रेडियो नाटक में आपको मोस्टली देखने को मिलता होगा कि जो नाटक आते हैं रेडियो पर, बहुत सारे नाटक आते हैं, वो रेडियो नाटक कैसे होते हैं, वो किस प्रकार से किए जाते हैं, रेडियो नाटक क्या होता है, पहली बात तो यही रेडियो रेडियो नाटक के बारे में चर्चा करेंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि रेडियो ना, सबसे पहले रेडियो नाटक के बारे में देखेंगे सेवन पॉइंट टू। उसके बाद देखेंगे कि रेडियो नाटक के विषय क्या, यानी रेडियो पर जो नाटक आ रहे हैं उनके विषय क्या हैं, उनके उनके सब्जेक्ट्स क्या होते हैं। रेडियो नाटक की अगर मैं विषयों की बात करूं तो बहुत टाइप के विषय है रेडियो नाटक पे। हर टाइप के जितने भी जितने भी प्रकार के नाटक होते हैं सभी प्रकार के रेडियो नाटक होते हैं। रेडियो नाटक का महत्व क्या है, अगर अगला क्वेश्चन देखेंगे कि जो रेडियो पर नाटक आ रहे,
सर पेज नंबर कौन सा है?
पेज नंबर इसका रहेगा 110, अभी तो ठीक है, पेज नंबर 110 खोल लीजिए, ठीक है।
Okay thank you sir.
आगे देखिए रेडियो नाटक के विषय क्या है, तो रेडियो नाटक का सब्जेक्ट क्या है, विषय क्या है, ये भी क्या रहता है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हुआ है। उसके बाद रेडियो नाटक के भेद क्या है, यानी रेडियो जो नाटक किया जाता है उसमें किस प्रकार की, भेद का मतलब होता है उसमें किस किस प्रकार की चीज़ों का यूज किया जाता है रेडियो पर जो नाटक किए जाते हैं। देखो रेडियो पर जो नाटक हो रहा है वो हमें दिखाई नहीं देता, ध्यान रखना, रेडियो पर जो नाटक होते हैं वो हमें दिखाई नहीं देते, उसके विजुअल हमें दिखते नहीं, इसलिए नाटक को इस तरह से बनाना पड़ता है ताकि जो हमारा श्रोता है वो हमारे नाटक के साथ जुड़ा रहे और क्या उसको दिखाई भी ना दे तो उसको सामने ऐसे लगे जैसे उसके सामने ही नाटक का मंचन किया जा रहा है, उसके सामने नाटक चल रहा है। उसके बाद रहेगा रेडियो नाटक की प्रस्तुति, यानी रेडियो जब नाटक होता है तो उसमें किस प्रकार की प्रस्तुति की जाती है। देखो रेडियो पर जो नाटक होता है ना, वहाँ पर कई ऐसी चीज़ें होती जैसे मान लो कि अगर कोई पात्र है, कोई करेक्टर है, अगर उसको चोट लग गई, कोई बात हो गई, तो रेडियो नाटक जब होगा, ध्यान रखना, रेडियो नाटक में क्या दूसरा वाला जो पात्र होगा बोलेगा, अरे बा तुमको चोट लग गया है, तुम बीमार हो, तुम्हें को खांसी आ रही है। लेकिन मान लो अगर वही नाटक टीवी पर हो तो अगर किसी को चोट लग गई तो खून दिखा देंगे, उससे पता चल जाएगा कोई। अगर मान लो कोई गुस्से में है तो सामने वाला उसमें पात्र जो यानी करेक्टर होगा वो बोलेगा आप इतने गुस्से में क्यों हैं। लेकिन अगर टीवी पर यही नाटक होगा तो उसमें गुस्सा देख करके जो देखने वाले दर्शक होंगे उनको समझ जाएंगे कि पात्र जो है वो कहीं ना कहीं गुस्से में है। यानी कह सकते हैं कि रेडियो नाटक क्या होता है, एक प्रकार से उसमें क्या खूबसूरती है और रेडियो नाटक को कैसे प्रस्तुत किया जाता है ये भी रहेगा। उसके बाद जो हमारा रहेगा मेनली अगर बात करूँ रेडियो नाटक क्या होता है, रेडियो नाटक के विषय या रेडियो नाटक का महत्व, उसके बाद देखेंगे रेडियो नाटक के भेद और रेडियो नाटक का प्रस्तुतीकरण। प्रस्तुतीकरण का मतलब होता है कि जब रेडियो नाटक को टेलीकास्ट किया जाता है, क्या किया जाता है, जब रेडियो नाटक को टेलीकास्ट किया जाता है, टेलीविज़न पर जब सॉरी रेडियो पर जब उसका प्रसारण किया जाता है, वह कैसे किया जाता है, उसकी प्रस्तुति किस टाइप से होती है। मोस्टली रेडियो पर जो नाटक आते हैं, जैसे एक चैनल है विविध भारती रेडियो चैनल है, उस पर डेली आठ बजे नाटक आता है, रोज़ आठ बजे, चाहे हर दिन आता है, आठ बजे आता है, पंद्रह मिनट के नाटक। यानी रेडियो पर भी बहुत सारे नाटक आते हैं, बहुत अच्छे अच्छे नाटक आते हैं, लेकिन रेडियो के जो नाटक होते हैं वो टीवी के विजुअल के जो नाटक हैं उनसे कहीं ना कहीं डिफरेंट होते हैं, उनको दूसरी तरीके से क्या किया जाता है, उनको प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, तो रेडियो नाटक सबसे पहले आप आ जाइए पेज नंबर एक सौ एक पर। कितने पे आ जाओगे भैया? आ जाओ सारे पेज नंबर एक सौ एक पे आ जाइए। पेज नंबर एक सौ एक ओपन कर लीजिए और
सर पेज नंबर एक सौ एक कहाँ है?
सॉरी सॉरी एक सौ ग्यारह, एक सौ
एक सौ उनतीस से स्टार्टिंग है और एक सौ तीस होगा फिर फर्स्ट पेज नंबर।
अच्छा ठीक है, इसमें देखिए जो अभी मैं खोल रखा है, जो मैंने ये बुक की पीडीएफ है उसमें सेवन पॉइंट टू है, सेवन पॉइंट टू है रेडियो ना, रेडियो नाटक, पेज नंबर वन एक सौ ग्यारह है।
हाँ आप हेडिंग बता दो ना तो पता चल जाएगा। हेडिंग।
ठीक है, पेज नंबर एक सौ ग्यारह, one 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 triple one है। ठीक है, पेज नंबर ये है। इसमें देखिए संस्कृत आचार्य भारत में नाट्यशास्त्र के मूल काव्य नाटक को कहा गया, यानी संस्कृत आचार्य जो नाटक था वह भारत का मूल नाटक रहा, यानी उस नाटक को कहा गया। इसमें व्यक्तियों के कार्य, उसकी स्थिति और मनोभावों को संजीव पात्रों के द्वारा अनुकरण किया। यानी नाटक जो होते हैं, ध्यान रखना, जो नाटक होते हैं उस नाटकों में हम क्या देखते हैं, उसमें जितने कैरेक्टर हैं वह किस टाइप का कैरेक्टर है, या उसकी उसकी मनो मनोदशा का मतलब होता है उसका हाव भाव कैसे है, उसकी कह सकते हैं बॉडी लैंग्वेज कैसे है, इसको कहीं ना कहीं क्या किया जाता है, इसका अनुसरण किया गया। अनुकरण का आधार वाणी, वस्त्र और आभूषण है। यानी जब हम नाटक देखते हैं तो मोस्टली जो नाटक होते हैं उसमें क्या देखते हैं हम, उसमें जो जितने भी पात्र हैं वो वाणी कैसे, वो बोलते कैसे हैं, वो चलते कैसे हैं, फिरते कैसे हैं, या उनकी वेशभूषा कैसे है, वो दिखने में कैसे दिखाई देते हैं। मोस्टली आप जितने भी नाटक देखते होगे, टेलीविज़न नहीं, अगर टेलीविज़न के अगर हम नाटकों की बात करें तो आपका जो भी नाटक आप देखोगे तो आपका जो पात्र होगा, जो कैरेक्टर होगा, उसकी एक वेशभूषा होगी। वेशभूषा का मतलब होता है एक विशेष प्रकार के वो कपड़े पहनेगा, या उसकी खास स्टाइल होगी, चलने का एक खास तरीका होगा, बोलने का एक खास अंदाज होगा, उसकी एक भाषा और शैली होगी, यानी ये कहीं न कहीं मूल होते हैं। संस्कृत नाटक शास्त्रियों ने जिस साहित्य रूप में कभी दृश्य कहा था वही आज नाटक रेडियो के में श्रव बन गया। यानी सबसे पहले जो नाटकों का प्रस्तुतिकरण किया गया था वो संस्कृत में किया गया था और दृश्यम नाटक के रूप में आते थे। दृश्यम नाटक का मतलब होता है कि ऐसे नाटक जिसमें हमें दृश्य दिखाई दे, विजुअल्स दिखाई दे, और यही नाटक आगे चल करके हमें रेडियो में आप पर प्रस्तुत किए जाते हैं, जिनके हम श्रव्य नाटक कह सकते हैं, क्योंकि रेडियो जो है सुनने वाला माध्यम है। क्या है? रेडियो एक सुनने वाला माध्यम है, इसलिए रेडियो पर जो भी नाटक आते हैं उनको हम सिर्फ सुन सकते हैं, उनको देख नहीं सकते हैं।
रेडियो नाटक भी साहित्य का एक रूप है, यानी रेडियो नाटक है वो क्या बन गया है अब एक जो साहित्य है, साहित्य का एक रूप बन चुका है। साहित्य की अन्य विधाओं का जो उद्देश्य है वही रेडियो नाटक का भी है, यानी साहित्य की अन्य जितनी भी विधाएं हैं उसका उनका जो जो उद्देश्य रहता है वही रेडियो नाटक का भी उद्देश्य रहा है। वह लेखक के कथ्य को सहृदय में पहुंचाना चाहते हैं, यानी लेखक यानी लेखक जो कहना चाहता है, ध्यान सुनना, रेडियो नाटकों का यही उद्देश्य है कि लेखक जो बताना चाहता है, लेखक का जो उद्देश्य है वह दर्शक तक पहुंच जाए, यही रेडियो नाटक का मूल उद्देश्य है। यानी रेडियो नाटक, जैसे आप नाटक लिख रहे हो, रेडियो नाटक लिखते हो, ठीक है, तो आप जनता को कुछ बताना चाहते हो, कोई मैसेज देना चाहते हो, कोई बात बताना चाहते हो, तो आपकी जो बात है या आपका जो मैसेज है या आपका जो उद्देश्य है वह जनता तक पहुँच जाए नाटक के जरिए या मंचन के जरिए, इसी को कह सकते हैं उसका जो मूल उद्देश्य है। यानी लेखक जो है उसके जो कथ्य है, यानी कथ्य का मतलब होता है उसका जो उद्देश्य है, उसकी जो मूल भावना है वो दर्शक तक पहुंचे या श्रोता तक उसको पहुंचे, उसकी क्या रहती है, उसकी मूल भावना रही है। हाँ, इसमें इतना अवश्य है कि अभिव्यक्ति का माध्यम बदल जाता है। मोस्टली जो रेडियो नाटक रहते हैं और दृश्य वाले नाटक रहते हैं, इसमें अभिव्यक्ति का माध्यम अलग है। यानी बातचीत, यानी जब नाटक देखोगे, रेडियो का नाटक देखोगे और आप टेलीविज़न पर नाटक देखोगे, रेडियो का नाटक अगर देखोगे, अगर टेलीविज़न का नाटक देखोगे तो दोनों में क्या रहता है, थोड़ा सा आपको डिफरेंस देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है आपको डिफरेंस, यानी अगर हम बोलें तो आपको अंतर दिखाई देगा। दोनों में क्या आपको दिखाई देगा, अंतर दिखाई देगा। देखो रेडियो पर नाटक होगा तो उसमें कुछ हमें दिखाई नहीं देता है, तो वहाँ पर ऐसी बहुत सारी बातें होंगी जो हम जो हम अगर टीवी पर नाटक देखें तो शायद बोला भी ना जाए, लेकिन रेडियो पर जो नाटक होगा, जैसे मैंने आपको एक उदाहरण देता हूँ, मान लीजिए नाटक में किसी पात्र को चोट लग गई है या कोई नाटक लंगड़ा करके चल रहा है, पैर कट गए हैं, हड्डी टूट गई है, तो उसमें जो अगला पात्र होगा जब ये रेडियो पर नाटक होगा तो बोलेगा कि आपको चोट लग गई है, आप तो गुस्से में लग रहे हैं, आपकी तो हड्डी टूट गई है, आपकी तो उंगली कट गई है, आप तो आपको तो खून निकल रहा है। लेकिन अगर यही नाटक अगर टीवी पर चलेगा, दृश्य के रूप में रहेगा, तो वहाँ पर जितने भी पात्र रहेंगे, जितने भी कैरेक्टर रहेंगे, वो उस चीज़ को बोलेंगे नहीं, ठीक है। वो दर्शक जो होगा बेचारा देख ही लेगा। दर्शक को क्या रहेगा, जब वो सारी चीज़ें दिखाई दे देंगी तो वहाँ पर बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यानी कहने का मेन मतलब ये है कि, कि जो रेडियो नाटक होते हैं उनकी हम क्या कह सकते हैं, रेडियो नाटकों की यानी अभिव्यक्ति, यानी वहाँ पर जो भी चीज़ें अभिव्यक्त की जा रही हैं उनका एक प्रकार से देखोगे तो उनका क्या बदल जाता है, माध्यम यानी तरीका बदल जाता है। रेडियो नाटक रंगमंचीय नाटक के अनेक बातों से भिन्न है, यानी जो रेडियो नाटक होता है जो मंचन किया जाता है, यानी जैसे हमने B H D L A one three eight में एकांकी और जो नाटक है उसका जैसे मैंने आपको बताया होगा, लेकिन रेडियो नाटक जो होता है वह मंचन यानी मंच यानी जो प्ले के रूप में नाटक किए जाते हैं उनसे थोड़ा क्या रहता है, उनसे भिन्न है। भिन्न का मतलब अलग है। मंचीय नाटक की विशेषता की देखें तो उसमें दृश्य भी है और सुन भी सकते हैं। यानी रेडियो नाटक जो जो दृश्य वाले नाटक होते हैं, जिन नाटकों का मंचन किया जाता है, हम उसको देख भी सकते हैं, हम उसको सुन भी सकते हैं। वहीं अधिक अभिनय का भी कला है, यानी उसमें अभिनय भी ज़्यादा दिखाई देता है, यानी जो उसमें जो पात्र हैं उनकी बॉडी लैंग्वेज भी देख सकते हो। यानी जो दृश्य वाले नाटक हैं उन उन नाटकों का जब मंचन किया जाएगा, वो नाटक जब हम देखेंगे दृश्यों में तो हमें दृश्य भी दिखाई देंगे, जितने भी पात्र रहेंगे, जितने भी कैरेक्टर रहेंगे, वो सारे पात्रों को, कैरेक्टरों को हम आसानी से देख सकते हैं या उनको आसानी से एनालिसिस कर। लेकिन रेडियो पर जो नाटक आएगा तो हम पात्र जो है, जो बोल रहे हैं उनको देख भी नहीं सकते हैं, उनकी बॉडी लैंग्वेज कैसे है हम उसको कर भी नहीं सकते हैं। ये क्या होता है कि दृश्य नाटक में और रेडियो नाटक में मूलभूत अंतर है। इसमें वातावरण और परिस्थितियों को दृश्य में सूचित किया जाता है। देखो जो दृश्य नाटक होते हैं उसमें जो वातावरण होगा, जो परिस्थितियाँ होंगी, अब मान लो गांव का इलाका है या ग्रामीण अंचल का कोई बात है, यानी गांव के परिदृश्य को दिखाना होगा तो गांव में रेडियो मंच पर नाटक प्रस्तुत किया जाएगा तो गांव का थोड़ा बैकग्राउंड बना लेंगे। मान लीजिए शहर का कोई बैकग्राउंड बनाना है तो उस टाइप का बैकग्राउंड बना लेंगे। मान लीजिए यही नाटक अगर रेडियो पर प्रस्तुत किया जाएगा, अगर कोई नाटक रेडियो पर प्रस्तुत किया जाएगा तो हमें जो वातावरण बनाना है, यानी नाटक मान लीजिए सुबह हो रही है, मान लो नाटक में हम प्ले कर रहे हैं कि सुबह हो रही, कोई बच्चा उठ रहा, तो वहाँ पर कैसे करेंगे? तो जैसे दृश्य वाला नाटक होगा तो सूरज निकल रहा है, यानी लालिमा छाई हुई सूर्य की, इस टाइप से दिखाएंगे। लेकिन वही नाटक अगर रेडियो पर प्रस्तुत किया जाएगा तो चिड़िया चहचहा रही हैं, सुबह सुबह जिस प्रकार से चिड़िया बोलती है, इस प्रकार की चीज़ों को वहाँ पर किया जाए, यानी चिड़िया चहचहा रही हैं, सुबह हो रही है, पंछी बोल रहे हैं, यानी इस प्रकार के। यानी रेडियो पर जो नाटकों का जो अगर देखोगे कि एक प्रकार से जो नाटक होगा उसका जो कहते हैं मंचन जो किया जाएगा, यानी किसी वातावरण को बनाना है तो म्यूजिक के द्वारा, ध्वनियों के द्वारा करना पड़ेगा, लेकिन दृश्य वाले में हम तो दिखा ही देंगे। इसमें क्या रहता है, पात्रों की वेशभूषा और मुद्रा भी साधन के महत्वपूर्ण बनते हैं। यानी नाटक जो होता है उसमें जो कैरेक्टर है, उन जो पात्र हैं उनकी वेशभूषा कैसे, उन्होंने कपड़े कैसे पहने हैं और उनकी भाषा कैसे, ये भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है दृश्य नाटकों में। लेकिन रेडियो नाटकों में जो पात्र हैं उनकी वेशभूषा तो हमें दिखाई नहीं देती, वो कैसे भी वेशभूषा धारण कर सकते हैं। अगर रेडियो नाटकों में ये महत्वपूर्ण रहेगा। रेडियो, हाँ जी बोलिए। ठीक है, आगे देखिए, रेडियो नाटक उपयुक्त विशेषताओं के से पूरी तरह वंचित है। यानी रेडियो नाटक में कौन कौन सी विशेषताएं नहीं पाई जाती, ध्यान इन विशेषताओं से वंचित है, ध्यान दीजिएगा। इसका मुख्य कारण है दृश्य का अभाव होना। यानी रेडियो जो नाटक है वो कई सारी चीज़ों से वंचित है, क्योंकि उसमें रेडियो नाटक जो होता है उसमें दृश्य नहीं होने के कारण कई सारी चीज़ों को हम मिस कर जाते हैं, नहीं देख पाते हैं, लेकिन उनका किसी दूसरे प्रकार से दर्शक तक पहुँचाने का प्रयास किया जाता है। रेडियो नाटक दूसरी सीमा समय है, यानी रेडियो नाटकों की क्या रहती है, एक समय सीमा है, क्योंकि रेडियो पर कोई नाटक आएगा ना तो पंद्रह मिनट का होगा, तीस मिनट का होगा, लेकिन जो मंचन पर, मंच पर नाटक आते हैं उनकी समय सीमा दो घंटे, तीन घंटे, ढाई घंटे, यानी ज़्यादा हो सकती है। लेकिन रेडियो जो नाटक होते हैं उनकी एक बंधी सीमा है, उनकी टाइम है, क्योंकि उन रेडियो पर दूसरा भी कार्यक्रम आना रहता है, इसलिए रेडियो पर जो नाटक आते हैं उनकी एक समय सीमा है, बंधी हुई समय सीमा रहती है। एक समी, एक सीमित अवधि के अवधि में सारे नाटक को इस तरह से फैलाना और समेटना पड़ता है कि वह प्रवाह अवधि में बने रहे। यानी रेडियो पर जो नाटक किए जाते हैं, रेडियो पर नाटकों नाटक को कुछ इस तरह से करना पड़ता है ताकि कुछ ही मिनट में, ध्यान देना, ताकि कुछ ही मिनट में पूरे नाटक को वहाँ पर बताया जा सके या पूरे नाटक को वहाँ पर प्ले किया जा सके। ध्यान रखना कि रेडियो पर जो नाटक आते हैं, रेडियो पर जो नाटकों का मंचन किया जाता है, समय सीमा के अंदर ही नाटक को समाप्त करना पड़ता है और अपने संदेश को देना पड़ता है। पर रेडियो नाटक की अपनी विशेषताएं भी, यानी रेडियो नाटकों की अपनी विशेषताएं भी होती है, विशेषताएं हैं। रेडियो का नाट, नाटक में स्थान, समय, काल, वातावरण का बंधन नहीं, यानी रेडियो जो नाटक उसका समय किस टाइम होगा, काल किस टाइम है, उसका बंधन नहीं होता। यानी रेडियो पर जो नाटक होते हैं वह किसी भी समय प्रसारित किए जाते हैं, उसका कोई बंधन नहीं, स्थान का कोई उसमें क्या अगर देखोगे कोई बंधन नहीं बना रहता है, ठीक है। देखो रेडियो पर जो नाटक प्रस्तुत किए जाते हैं उनकी एक अपनी विशेषता है। देखो रेडियो नाटक जो होगा उसकी अपनी विशेषता क्या है, किसी भी समय पर प्रसारित किया जाता है, स्थान की कोई उसमें आवश्यकता नहीं है, वो स्थान की ज़रूरत नहीं है, और क्या उसमें स्थान की ज़रूरत नहीं, वातावरण का बंधन नहीं, यानी उसमें जो वातावरण बनाना पड़ेगा उसका भी बंधन नहीं, वातावरण को हम म्यूजिक के जरिए किसी भी प्रकार से बना सकते हैं, यानी उसमें कोई बंधन नहीं समय से, बल्कि एक व्यापक कन्वस पर फैले हुए कथ्य को समेटकर श्रोताओं तक प्रस्तुत किया, यानी एक जो मूल उद्देश्य होगा उसको हम समेट करके श्रोता तक आसानी से क्या कर सकते हैं, प्रस्तुत कर सकते हैं। लेकिन दृश्य माध्यमों को प्रस्तुत किया जा सकता है, जैसे नदी का बहना, हवाई जहाज उड़ना, रेलगाड़ी का चलना, आदमी का दौड़ना आदि। रंगमंच की अपेक्षा रेडियो नाटक मुश्किल दृश्य में भी आसानी से संचित किया जा सकता है। यानी रेडियो पर मान लो कि मंच पर कोई नाटक है, नदी बह रही है, झरने बह रहे हैं, रेलगाड़ी चल रही है, आदमी दौड़ रहा है, तो जो नाटक होते हैं मंच पर उनको कई बार करना मुश्किल हो जा सकता है। लेकिन रेडियो पर अगर मान लो कि मंच हमें बताना है कि नदी बह रही, कल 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 बह रही, तो नदी की जो बहने की जो म्यूजिक होता है वह म्यूजिक चला करके हम काम कर सकते हैं, विश्वास है। अब मान लो कि रेलगाड़ी है, मंच पर अगर रेलगाड़ी को करना पड़ेगा तो एक छोटी सी डम डमी रेलगाड़ी वहाँ पर लाना पड़ेगा उसकी आवाज़ से। लेकिन यहीं पर अगर रेडियो पर रेलगाड़ी की आवाज़ है या पंछियों की आवाज़ है, इनको हम आसानी से रेडियो नाटक में शामिल कर लेते हैं। लेकिन अगर यही नाटक मंच पर किया जाएगा तो हमें इन चीज़ों को जुटाने में थोड़ा सा समय लग सकता है, या कहें थोड़ा सा हमें टाइम लग सकता है।
ठीक है, नदी और पहाड़ों को लेकर के शयन कक्ष, काल कारखाने, यहाँ तक कि स्वर्ग नरक के दृश्यों को भी आसानी से पेश किया। यानी रेडियो नाटक में किसी भी दृश्य को पेश करने में आसानी से कर सकते हैं। अब मान लो कोई युद्ध हो रहा, कोई भी चीज़ है, कोई शंख बज रही, यानी हम सिर्फ रेडियो नाटक में म्यूजिक के जरिए या ध्वनियों के जरिए, ध्वनियों के जरिए हम किसी भी दृश्य को प्रस्तुत कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई नाटक में दृश्य मंच पर हमें प्रस्तुत करना है तो हमें उस दृश्य को जुटाने में थोड़ा सा समय लग सकता है या हमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, उस जुटाने में समस्या का सामना करना पड़ सकता है। रेडियो पर प्रतीकात्मक पात्र जिस संजीव ढंग से प्रस्तुत किए जा सकते हैं वह रंगमंच विधा में उपलब्ध नहीं। यानी रेडियो पर जो पात्र हैं, जो कैरेक्टर है ना, उनको प्रस्तुत करना उनको आसान है, क्योंकि कई बार क्या होता है पात्रों की जो कैटेगरी है, कई बार पात्र मिलते नहीं, जो कैरेक्टर हैं वो सारे मिलते नहीं, यानी सभी पात्र मिल जाएं जिस तरह के रेडियो नाटक को आवश्यकता है, यानी नाटक को आवश्यकता है। लेकिन मंच पर क्या होता है, कई बार पात्र उस तरह से रेडियो को नाट, नाटक को प्ले नहीं कर पाते। लेकिन रेडियो यानी मंच पर जो नाटक होते हैं, लेकिन रेडियो पर जो नाटक होता है उसमें सभी प्रकार के हमें जो पात्र होते हैं आसानी से मिल जाते हैं। और दृश्यांतर भी रेडियो नाटक में बहुत आसान है। यानी दृश्यांतर का मतलब होता है कि रेडियो नाटक में दृश्य नहीं, इसलिए फिर भी दृश्यों को आसानी से दिखाया जा सकता है और म्यूजिक के जरिए और ध्वनियों के जरिए हम उसको बड़ी आसानी से कर सकते हैं। एक स्थान पर स्वागत कथा रेडियो पर अधिक प्र, यानी रेडियो पर क्या होगा, रेडियो नाटक जो किया जा रहा है कि अगर कोई मंच पर नाटक करते हैं तो मंच पर अलग-अलग जब दृश्य बदल रहे हैं तो उसको दृश्य को बदलने में समस्या का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन रेडियो में हम इन चीज़ों को अगर दृश्य बदल रहे हैं, अलग-अलग बैकग्राउंड बदल रहा है, तो हमें रेडियो पर नाटक करेंगे तो उसमें आसानी रहेगी। मात्र हम म्यूजिक के जरिए, ध्वनियों के जरिए, बातचीत के जरिए या हम अलग-अलग प्रकार के मिक्सअप में जो म्यूजिक होता है उसके जरिए इसका नाटक में कर सकते हैं। दूसरे को स्थानों पर मनोभार और दृश्यों को संगीत और ध्वनियों का प्रभाव की सहायता से संवादों को बिना अधिक शक्तिशाली रूप दिया जा सकता है। यानी रेडियो पर जो नाटक प्रस्तुत किए जाएंगे हम उसमें म्यूजिक के जरिए, संगीत के जरिए, ध्वनि के जरिए हम नाटक को अच्छे से अच्छे और नाटक को ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। यानी नाटक जो होगा उसको ज़्यादा बेहतर बनाया जा सकता है, अधिक प्रभावशाली होगा। रेडियो नाटक प्रसारण के अपने लाभ हैं। एक समय में इसे असंख्य लोगों तक या श्रोताओं तक पहुंचाया जा सकता है। यानी रेडियो नाटक का सबसे बड़ा लाभ क्या है कि रेडियो नाटक को एक समय पर असंख्य लोगों पर या कह सकते हो कि बहुत सारे लोगों पर रेडियो नाटक को क्या कर सकते हैं हम मंचन कर सकते हैं या बहुत बड़ी संख्या में लोगों तक रेडियो नाटक को आसानी से पहुंचाया जा सकता है।
अगला जो रहेगा सेवन पॉइंट थ्री, अगला क्या है सेवन पॉइंट थ्री देख लीजिए, इसमें क्या रहेगा सेवन पॉइंट थ्री में आपका है रेडियो नाटक के विषय। रेडियो नाटक के जो विषय हैं, ध्यान रखना कि रेडियो पर जो नाटक प्रस्तुत किए जाते हैं उनके विषय, जिस प्रकार मंचों पर अनेक विषय होते हैं उसी प्रकार रेडियो नाटक में भी अलग-अलग विषय को हम ले सकते हैं। नाट्य लेखन शुरू करने वाले पहले नाटकों के विषय के बारे में सोचता है। अगर मान लो अगर कोई नाटक लिखेगा तो सबसे पहले नाटक का हमारा विषय क्या है इसके बारे में सोचा जाएगा। आप आसानी से समझ सकते हैं कि कोई व्यक्ति अगर नाटक लिखेगा तो सबसे पहले वही सोचता है कि नाटक के बारे में क्या लिखा जाए, कैसे लिखा जाए, उसकी सोच यही रहेगी। यह सच है कि रेडियो नाट्य लेखन के लिए ना तो विषय की कोई सीमा है ना ही कोई बंधन है। यानी रेडियो नाटक के जो विषय हैं किसी विषय पर लिखा जा सकता है, उसका कोई बंधन नहीं। तकनीक और प्रस्तुति के कारण की दृष्टि से रेडियो नाटक इतने व्यापक फैला हुआ है कि इसे लिखने के लिए किसी भी विषय के आधार बना। यानी रेडियो नाटक में इतनी ज़्यादा टेक्नि-, टेक्नोलॉजी है, इतनी ज़्यादा तकनीक है, इतने ज़्यादा अच्छे से रेडियो नाटक में प्रस्तुत किए जा सकते हैं कि हम किसी भी विषय पर नाटक लिख सकते हैं और उसको प्रस्तुत करना भी हमारे लिए आसान हो सकता है। इस दृष्टि से कुछ विषयों की चर्चा की गई जरूरी है। जिन विषयों पर रेडियो नाटक लिखे जाते हैं वो मुख्यतः हमें इस प्रकार देखो, रेडियो नाटक जो, जो विषय होते हैं वो क्या सामाजिक विषय हो सकता है। सामाजिक विषय का मतलब होता है कि मान लो किसी सामाजिक बुराई के लिए या समाज में कोई मैसेज देने के लिए। दूसरा क्या होगा, ऐतिहासिक दृष्टिकोण, यानी मान लीजिए कोई राजा रानी की कहानी है, कोई अकबर है, बीरबल है, इस टाइप के जो नाटक होते हैं उनको भी, यानी ऐतिहासिक नाटक भी प्रस्तुत किए जाते हैं। सामाजिक नाटक, वैज्ञानिक नाटक भी प्रस्तुत किए जाते हैं, यानी रेडियो पर वैज्ञानिक दृष्टिकोण वाले नाटक भी प्रस्तुत किए जाते हैं। मनोवैज्ञानिक, यानी ऐसे नाटक जिनमें मनोविज्ञान का प्रभाव रहता है वो नाटक भी प्रस्तुत किए जाते हैं। अन्य ऐसे बहुत सारे विषय हैं जिन्हें, जिन, जिन पर रेडियो नाटक प्रस्तुत किए जाते हैं या रेडियो नाटक आते ही रहते हैं। आगे ध्यान से देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं सामाजिक विषय। पहला, पहला पॉइंट नंबर है हमारा क्या है, सामाजिक विषय। ध्यान दीजिएगा, सामाजिक विषय क्या है, ठीक है। देखिए, मनुष्य सामाजिक प्राणी है, अतः उससे जुड़ी अच्छाइयों और बुराइयों को लेकर के नाटक का ताना बाना बनाया जा सकता है। मनुष्य क्या है, एक सामाजिक प्राणी है और मनुष्य पर हम क्या कर सकते हैं कि नाटक बना सकते हैं, उसके लिए हम नाटक प्रस्तुत कर सकते हैं। यानी क्या रहेगा, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है तो कैसे है कैसे नहीं है, उसका हाव भाव कैसे, यानी उस पर हम नाटक आसानी से बना सकते हैं। ऐसे नाटकों में कथ्य में अक्सर पात्र अपने सामाजिक परिवेश में संघर्ष करते नजर आते हैं और यह बदलाव की स्थिति पैदा करते हैं। यानी जो हम सामाजिक परिस्थिति में नाटक प्रस्तुत करते हैं उसमें जो पात्र है यानी जो कैरेक्टर है वो अपनी समस्याओं से कहीं न कहीं जूझते हमें नजर आते हैं और अपनी समस्याओं का समाधान करते हुए नजर आते हैं। अमीरी गरीबी, छोटे बड़े, अच्छाई बुराई, अंधविश्वास, कुरीतियाँ कथ्य को लेकर किया जा सकता है। यानी हम रेडियो नाटक में ध्यान दीजिए, अगला क्या बोला मैंने कि रेडियो नाटक जो है मूलतः ना अमीरी गरीबी को लेकर के, छोटे वर्ग बड़े वर्ग को लेकर के, अच्छाई बुरी आदतों को लेकर के, अंधविश्वासों को लेकर के, सामाजिक कुरीतियों को लेकर के बहुत सारे कथानक यानी बहुत सारे कथ्य हैं। यानी हमारे पास क्या है, बहुत सारी कथाएं हैं इनके बारे में, या कह सकते हैं हमारे पास बहुत सारे विषय हैं, उनके इतनी कथाएं फैली हुई, इतनी कहानियाँ फैली हैं, उन पर हम आसानी से लिख सकते हैं, यानी रेडियो नाटक बन सकते हैं, ठीक है, यानी किया जा सकता। उदाहरण के लिए कृष्ण किशोर श्रीवास्तव ने कच्चे धागे नाटक में बाल विवाह की समस्या का उठाया है और खाई बढ़ती गई नाटक में भारत भूषण अग्रवाल ने बाप बेटे के टकराव के स्वार्थ टकराव को पीढ़ियों के अंतर के रूप में, यानी कह सकते हैं कि आज जो कह सामाजिक नाटक जो है वो कह सकते हैं कि पारिवारिक कलह क्या है, सामाजिक समस्या क्या है, या यहाँ पर जैसे बाल विवाह है कह सकते हैं, दहेज प्रथा हो गई, यानी इस प्रकार की सामाजिक मुद्दों को लेकर के हम आसानी से नाटक को लिख सकते हैं या नाटकों को आसानी से मंचन किया जा सकता है रेडियो पर। यानी रेडियो पर सामाजिक उद्देश्य यानी सामाजिक संदेश दिया जा सकता है कि भाई दहेज नहीं लेना चाहिए, बेटियों की शिक्षा को लेकर के या बेटियों को पढ़ाई को लेकर के, या कहें सामाजिक जो कुरीतियाँ हैं उन कुरीतियों को लेकर के रेडियो पर आसानी से बनाए जा सकते हैं। इसमें कई सारे नाटकों का जैसे इसमें इन्होंने जिक्र कर रखा है, उसी प्रकार से आप कई सारे नाटकों के बारे में लिख सकते हो। जैसे आप कह सकते हो कि कन्या भ्रूण हत्या है, दहेज प्रथा है, बेटियों की शिक्षा है, एजुकेशन है, इन सब्जेक्टों को लेकर के आसानी से नाटक बन सकते हैं। इससे पहले जो पहले हमारी सती प्रथा थी उनको भी लेकर के नाटक बनाया जा सकता है। या समाज में कोई संदेश देने के लिए पानी बचाओ, जल बचाओ, या कह सकते हैं कि पशुओं की पशु जो हमारे पशु हैं उनको बचाओ, गायों की सेवा करो, इस टाइप से अगर जो रेडियो नाटक है बहुत सारे सामाजिक विषयों पर हम प्रस्तुत कर सकते हैं। हमारे समाज में भाईचारा बढ़े, एक दूसरे का लोग मान सम्मान करें, इस सब इन बहुत सारे सामाजिक विषयों को लेकर के हम नाटक बना सकते हैं। अगला जो रहेगा ऐतिहासिक विषय। अगला क्या है, ऐतिहासिक विषय का मतलब होता है कि जो हमारा इतिहास रहा है उस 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 टाइप के जो ऐतिहासिक प्रवृत्ति हैं, यानी कोई ऐतिहासिक कैरेक्टर है तो हम बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि भगवान राम है, कृष्ण है, या कह लीजिए महाराणा प्रताप हैं, ऐसे बहुत सारे कैरेक्टर हैं ऐतिहासिक हैं। जैसे भगत सिंह है, चंद्रशेखर आज़ाद हैं, सुभाष चंद्र बोस हैं, महात्मा गांधी हैं। इन कैरेक्टरों को लेकर भी रेडियो पर आसानी से नाटक बनाए जा सकते हैं। यानी जो भारत का स्वर्णिम युग रहा है उन तथ्यों को लेकर के, उन कहानियों को लेकर के भी रेडियो पर नाटक आसानी से प्रस्तुत किए जा सकते हैं। ध्यान अब देखिए क्या बता रखा है, काल के साथ इतिहास की कहानी स्वरचित होती। काल के इतिहास का मतलब होता है जैसे जैसे समय बीतता जाता है वैसे वैसे इतिहास बनता जाता है। यानी कह रहे हैं कि यही जैसे जैसे समय बीतता जाएगा वैसे वैसे इतिहास बनता चला जाएगा या ऐतिहासिक घटनाएं जुड़ती चली जाती हैं।
भारत के स्वर्णिम इतिहास का दौर भी रहा है और यहाँ पर गद्दी के लिए लड़ाइयाँ भी रही, अंग्रेजों का काल भी भारत के लिए पड़ा, यानी भारत में क्या रहा, सत्ता के लिए लड़ाइयाँ भी रही और अंग्रेज भी यहाँ पर आए हैं। यहाँ की आंतरिक, यहाँ की पौराणिक कथाएं, यानी भारत में कह रही बहुत सारी हमारी आंतरिक कथाएं हैं, पौराणिक कथाएं हैं, बाल कथाएं हैं भी रही हैं। इस दृष्टि से ऐतिहासिक विषयों पर बहुत प्रकार के नाटक लिखे जा सकते हैं। जैसे हम अकबर बीरबल पर नाटक कर सकते हैं, राजा रानी पर नाटक कर सकते हैं, महात्मा गांधी है, भगत सिंह है, चंद्रशेखर हैं, राजगुरु हैं, आम जितने भी हमारे क्रांतिकारी रहे या कह सकते हैं जितने भी हमारे संविधान सभा के लोग हैं, यानी भारत का जो स्वर्णिम इतिहास रहा, जो इतिहास रहा, उस ऐतिहासिक विषय का मतलब होता है कि हम किसी भी ऐतिहासिक विषय के ऊपर अपना एक नाटक लिख सकते हैं। अगला जो हमारा विषय रहेगा वैज्ञानिक विषय, यानी क्या कर सकते हैं हम, हम वैज्ञानिक विषयों पर भी रेडियो पर नाटक लिख-, लिखा जा सकता है और वैज्ञानिक विषयों के ऊपर रेडियो पर नाटकों को मंचन किया जा सकता है या उनको प्रस्तुत किया जा सकता है। ध्यान से देखिएगा, आज हमारे चारों ओर वैज्ञानिक, अ, आविष्कारों और उनके चमत्कारों की कमी नहीं है, किंतु हर वैज्ञानिक यंत्र का उपयोग सावधानी से करना आवश्यक है। यानी आज देखोगे तो क्या हो रहा है कि हर चीज़ का क्या हो रहा है, आविष्कार हो रहा है। आज भी हमारे आज समाज में देखोगे तो बहुत सारी चमत्कारिक चीज़ों का, या कह सकते हैं कि बहुत सारी चीज़ों का वैज्ञानिक, वैज्ञान, जो वैज्ञानिक या साइंटिस्ट है हमारे, वो बहुत सारी चीज़ों का क्या कर रहे हैं, आविष्कार कर रहे हैं। बहुत सारी चीज़ों का उन्होंने क्या कर दिया, साइंटिस्टों ने आविष्कार कर दिया। लेकिन उन जितनी भी वैज्ञानिक चीज़ों का आविष्कार हो रहा है उनका हम प्रयोग कैसे करें, उनको हमारा जो, जो प्रयोग या यूज करें तो हमें सावधानी पूर्वक करना चाहिए या सावधानी। विज्ञान जगत में क्या उपलब्धियां रहीं, क्या प्रमाण हुए, क्या अनुसंधान हुए, इन, अ, कल्पनाओं को देख करके रेडियो का नाटक बनाया जा सकता है। यानी मान लीजिए सबसे पहले रेडियो, अ, रेडियो पर वैज्ञानिक नाटक कैसे बन सकता है, मान लो कोई आविष्कार हुआ तो उसका हम यूज कैसे करें, इसको सामाजिक संदेश दिया सकता है। रेडियो, अ, रेडियो नाटक पर, अ, वैज्ञानिक, अ, जो नाटक बनेगा, अ, वैज्ञानिक में वैज्ञानिक कौन-कौन सी खोजें हो रही हैं, कितनी खोजें हो रही हैं, इस पर नाटक बन सकता है, कह सकते हो। दूसरा प्रमाणिक तथ्य, यानी वैज्ञानिकों ने कौन-कौन से तथ्य दिए हैं, जो प्रमाणिक तथ्य रहे उन पर भी नाटक बनाया जा सकता है। रेडियो पर इसी कल्पना शक्ति के आधार पर वैज्ञानिक नाटक प्रसारित होते हैं। उदाहरण के लिए नाटक, ए, यंत्रणाली, यंत्रणाली नाटक लड़की एक वैज्ञानिक है जो उसका विवाह आलोकनाथ से होता है, जो कलाकार है। दोनों शर्त है कि पहले 150 अपराध करने वालों की, की बातें ना सुनना आदि। यानी कह सकते हो कि रेडियो पर जो वैज्ञानिक नाटक आते हैं उन वैज्ञानिक नाटकों की अगर बात करें तो विज्ञान में कौन-कौन सी खोजें हुई हैं, कौन-कौन से आविष्कार हुए हैं, जो आविष्कार या जो खोजें हुई हैं उन आविष्कारों और खोजों के हम क्या करते हैं, जितने भी आविष्कार हुए हैं उनका यूज कैसे करना है, आविष्कारों की क्या क्या उपलब्धियाँ रही, कौन कौन से हमारे वैज्ञानिक रहे, उन्होंने कितनी परिश्रम करके किसी खोज को किया है। इस प्रकार के हम बहुत सारे रेडियो नाटकों का क्या कर सकते हैं, प्रस्तुत कर सकते हैं। और रेडियो नाटक को कह सकते हो कि बहुत सारे वैज्ञानिक विषय हैं जिन पर हम लिख सकते हैं। जैसे न्यूटन का है, बहुत सारे जैसे आप आ, न्यूटन है, बहुत सारे साइंटिस्ट, पुराने अगर साइंटिस्ट देखोगे तो उनको भी बहुत सारी उनके बारे में कहानियाँ हैं। कोई भी खोज होती है ना, किसी भी खोज के पीछे ना बहुत सारे तथ्य होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। उन सभी तथ्यों को, उन सभी चीज़ों को हम क्या ऐड कर सकते हैं या उन सभी तथ्यों को हम जान सकते हैं। इसके आधार पे क्या होगा, जितना भी रेडियो पर नाटक प्रस्तुत किया जाता है या रेडियो नाटक जो भी प्रसारित किए जाते हैं, उन रेडियो नाटकों में क्या वैज्ञानिक दृष्टिकोण के आधार पर भी रेडियो नाटकों को हम प्रस्तुत कर सकते हैं। अगला जो हमारा अगला जो हमारा रहेगा चौथा है मनोवैज्ञानिक विषय, यानी मनोवैज्ञानिक विषय पर भी रेडियो नाटकों को, रेडियो पर नाटक प्रस्तुत किया जा सकता है। आगे ध्यान दीजिए, मनोवैज्ञानिक आधार पर नाटक बनाकर अनेक प्रकार से रेडियो नाटक प्रस्तुत कर, यानी मनोवैज्ञानिक आधार बनाकर, यानी एक कह सकते हैं कि मनोवैज्ञानिक का मतलब किसी मेंटेलिटी या मानसिकता या वैज्ञानिक कारण क्या बना करके मनोवैज्ञानिक कारण पर भी रेडियो नाटक हो सकते हैं। गहरी सोच को लेकर के या सूक्ष्म निरीक्षण को लेकर के रेडियो नाटक बनाया जा सकता है। मनोविज्ञान के कई आयाम विषयों को रूप में चुना जा, उदाहरण के लिए मन या अंतर्वस्तु और उसकी प्रतिभाओं को केंद्र बिंदु बनाया जा सकता है। सत्येंद्र भारत के नाटक साया का मुख्य चरित्र उसके व्यक्ति का विवाह होने वाला किंतु अनजाने में उससे अपराध हो चुका है, यानी कई प्रकार के हम सस्पेंस वाले नाटक भी उसको जेल हो जाती है, यानी मनोवैज्ञानिक कारण वाले भी हम नाटक बना सकते हैं। यानी आज भी समय में अनेक प्रकार के मनोवैज्ञानिक कारण हैं जो व्यक्ति पर दबाव डालते हैं। मनोवैज्ञानिक कारण का मतलब होता है कि आप मान लीजिए ना कि आपका एग्जाम होने वाला, आपको किसी ने बता दिया कि एग्जाम बहुत टफ हो रहा है, ऐसा होता वैसा होता, तो आप में एक प्रकार से प्रेशर बन जाएगा, एक मनोवैज्ञानिक कारण आप पर हावी हो जाएगा कि आप एग्जाम को लेकर के बहुत ज़्यादा टेंशन करें। उसी प्रकार से समाज पर भी बहुत सारी चीज़ों का प्रभाव पड़ता है, बहुत सारी चीज़ों का मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ता है। अगर आप आपके आसपास कोई भी घटना घट रही है, कोई भी घटना घट रही है तो उसका एक प्रकार से आपका मनोवैज्ञानिक प्रभाव आप पर पड़ सकता है। क्या हो सकता है, आप पर जो मनोवैज्ञानिक प्रभाव पड़ेगा इन विषयों को लेकर भी अगर कह सकते हो बहुत सारे मनोवैज्ञानिक प्रभाव हैं, उन पर भी क्या कह सकते हैं, रेडियो ना, यानी रेडियो पर नाटक उसको क्या कर सकते हैं, प्रस्तुत किया जा सकता है। बहुत सारे मनोवैज्ञानिक कारणों के ऊपर रेडियो नाटक लिखा जा सकता है। अब देखेंगे अन्य विषय क्या है, यानी अन्य ऐसे बहुत सारे विषय हैं जिन पर रेडियो नाटक लिखा जा सकता है। यानी रेडियो नाटक के प्रमुख विषय या इम्पोर्टेंट किन किन विषयों पर रेडियो नाटक लिखा जा सकता है। अगला देखिए, नाटकों के विषय की कोई सीमा नहीं, यानी रेडियो पर नाटक इतने लिखे जा सकते हैं, इसकी कोई सीमा ही नहीं है। पहली बात तो ये रही। सामाजिक नाटक हो सकता है, ऐतिहासिक नाटक हो सकता है, वैज्ञानिक नाटक हो सकता है, मनोवैज्ञानिक नाटक हो सकता है, सांस्कृतिक नाटक हो सकता है, हास्य नाटक हो सकता है, व्यंग्य नाटक हो सकता है, कटाक्ष पर नाटक हो सकता है, यानी सामाजिक कटाक्ष करे या कोई व्यंग्य करे, इस प्रकार से बहुत सारे नाटक हो सकते हैं। मनोवैज्ञानिक उदाहरण के लिए नाटक में उतार चढ़ाव, श्याम एक पुरानी, पुरानी गाड़ी खरीद लेता है और यह प्रचलित करता है कि इसमें प्रेमियों की समाधि, यानी कह सकते हो कि जो नाटक है भूत प्रेत पर नाटक बन सकते हैं, चोरी डकैती पर नाटक बन सकते हैं, प्रेमी प्रेमिका पर नाटक बन सकता है, यानी बहुत सारी रहस्य की घटनाएं होती हैं उन पर नाटक बन सकता है। बहुत सारी हमारी जो पुलिस होती है, जो आर्मी होती है, युद्ध होते हैं, उन पर नाटक प्रस्तुत किए जा सकते हैं। यानी जो नाटकों नाटक प्रस्तुत किए जाते हैं उनमें अनेक तत्व हैं या कह सकते हैं अनेक विषय हैं जिन पर रेडियो पर नाटक प्रस्तुत किया जा सकता है। यानी रेडियो पर जो नाटक प्रस्तुत किए जाते हैं उनमें बहुत सारे विषय हैं और एक से ज़्यादा विषय हैं, इतने सारे विषय हैं कि हम सभी विषयों पर रेडियो पर क्या कर सकते हैं, नाटक प्रस्तुत कर सकते हैं और रेडियो पर जो नाटक का, का मंचन कर सकते हैं। तो ये जो बढ़ा है इस, ये आगे देखिए अगला जो रहेगा ये तो आपने समझ लिया होगा। आगे देखिए अगला जो है सेवन पॉइंट फोर में आ जाइए, ठीक है। अगला जो आपका है यहाँ पर देखिए सेवन पॉइंट फोर में, ठीक है, रेडियो नाटक के तत्व, पेज नंबर 114 रहेगा, 114 नंबर पेज है। यानी रेडियो नाटक के तत्व का मतलब होता है कि रेडियो नाटक जो प्रस्तुत किया जाता है उसमें कौन-कौन सी खास बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। यानी सबसे पहले जो रेडियो नाटक लिखा जाता है ना, तो उसका क्या कथ, कथन, कथनक का मतलब होता है उसका कोई ना कोई उद्देश्य होना चाहिए। अब मान लीजिए आप अगर कोई नाटक लिखोगे, कोई कहानी लिखोगे, कोई कुछ भी लिखोगे तो आपका कोई ना कोई उद्देश्य है ना। अगर मान लो कोई बेटियों के बारे में लिख रहा है, कोई महिलाओं के बारे में लिख रहा है, कोई कन्या भ्रूण हत्या के बारे में लिख रहा है, कोई सामाजिक कुरीति है या समाज में कोई बुराई फैली हुई है, उनको लेकर के नाटक ले, यानी हम जो नाटक होते हैं वो अलग-अलग विषयों पर, यानी हमारा क्या रहता है कि नाटक लिखने के पीछे हमारा कोई ना कोई उद्देश्य है, या कह सकते हैं कि हमारा कोई ना कोई टारगेट है, यानी समाज में कोई संदेश देना चाहते हैं, यानी कथानक है। फिर उसमें क्या होता है, नाटकों में सबसे ज़रूरी है कि उसमें पात्र कैसे सेलेक्ट किए जाए। अब मान लो आपने नाटक तो लिख दिया कन्या भ्रूण हत्या पर, तो उसमें देखना पड़ेगा ना कि उस नाटकों के अनुरूप हमें कोई लड़की मिल जाए या कन्या भ्रूण हत्या या कोई ऐसा पिता, तो हमें पात्र यानी जो उसमें कैरेक्टर यानी जो उसमें नाटक को प्ले करेंगे उन लोगों को भी कहीं कहीं पात्र बड़े बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। जो पात्र होंगे उनमें चरित्र चित्रण क्या है, यानी उनका जो कैरेक्टर होगा उस कैरेक्टर के टाइप का हमें पात्र भी ढूंढना पड़ेगा। फिर कह सकते हो उनमें संवाद संवाद अच्छी तरीके से होना चाहिए। अब मान लो कि आप नाटक लिख रहे हो, नाटक में आपके उद्देश्य भी अच्छा है, वाद संवाद भी अच्छा हो रहा, लेकिन मान लीजिए आपने अच्छा लिख दिया, सारे पात्र मिल गए हैं, आपका उद्देश्य भी अच्छा, लेकिन जो उसमें नाटक जो प्ले कर रहे हैं अच्छी तरीके से बात ही नहीं कर रहे हैं, अपनी बात को एक्सप्रेस ही नहीं कर पा रहे हैं, या अपनी बात को जो हाव भाव है उसको दिखा नहीं पा रहे हैं। जो पात्र हैं यानी आपस में बात वार्ता जो करनी है, वाद बात करनी है वो सही से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे, तो आपका नाटक अच्छा नहीं रहेगा। यानी उसमें चरित्र चित्रण भी अच्छा होना चाहिए। और आपके नाटक में ध्वनि यानी रेडियो नाटकों पर ध्वनि संगीत का भी एक विशेष महत्व है। यानी रेडियो पर जो नाटक प्रस्तुत किए जाते हैं उनमें म्यूजिक का, म्यूजिक इसलिए बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत ज़्यादा यूज होता है रेडियो नाटकों में। बता दूंगा कि मान लो कि आपको बताना है डोर बेल बजी, तो उसमें म्यूजिक लगाना पड़ेगा, घंटी बज रही है घर की, जाओ दरवाज़ा खोलो। मान लो रेलगाड़ी में जा रहे थे हम, तो छुक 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 जो रेलगाड़ी का म्यूजिक चलाना पड़ेगा। या हम क्या कर रहे थे कि हम मैं गिर गया, तो जैसे कोई गिरता है जैसे आवाज़ आती वैसे, या रोटी बन रहा था, खाना बन रहा था, कुकर की सीटी आ रही थी, तो इस प्रकार के म्यूजिक वहाँ पर लगाना पड़ेगा। यानी रेडियो नाटक में अगर बोलोगे तो ध्वनि यानी कह सकते हो संगीत का एक विशेष महत्व है और एक विशेष स्थान है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों पर रेडियो नाटक में जो दृश्य हम दिखा नहीं सकते, क्योंकि दृश्य तो उसमें दिख रहा, उन सारी चीज़ों को हम क्या करते हैं एक प्रकार से म्यूजिक के जरिए एक माहौल या वातावरण क्रिएट करना की कोशिश करते हैं, ताकि हमारा जो श्रोता है या जो सुनने वाला व्यक्ति है उसको एक प्रकार से अनुभूति हो कि उसी प्रकार से वातावरण उसको लगे। जैसे मान लीजिए सुबह हो रही है तो हम उसको सुबह वाली चिड़िया चहचहा रही हैं, कलरव कर रही हैं, बोल रही हैं, या इस प्रकार का वातावरण दिखाएंगे। नदियाँ, नदियों के झरने चल रहे हैं, इस प्रकार के सुबह का माहौल दिखाएंगे। अगर शाम हो रही है तो पंछी उड़ रहे हैं, पंछी चहचहा रहे हैं, इस प्रकार का दृश्य हम दिखाएंगे। मान लो रात हो गई है तो हम उसमें जैसे रात में हो गई तो कुत्ते भूख रहे हैं, सुनसान है, इलाका है, यानी इस टाइप का म्यूजिक हम दिखाएंगे। ठीक है, किसी भी चीज़ को अगर क्रिएट करना होगा तो उसमें हमारा संगीत बहुत महत्व है। यानी रेडियो नाटक जो होता है उसके नाटक के तत्व, तत्व का मतलब है रेडियो नाटक में मूल मूल बातें क्या होती है भैया। सबसे पहले रेडियो नाटक जब लिखा जाएगा ना तो उसका क्या होगा कि उसका उद्देश्य क्या है, यानी कथानक, यानी उसका उद्देश्य होना चाहिए। फिर नाटक क्या होगा, उसमें जो पात्र हैं, पात्र बहुत इंपॉर्टेंट है, उनको कैसे देखना है, उनको कैसे सेलेक्ट करना है, यानी पात्रों के अनुरूप हमें भाषा और शैली का भी यूज करना चाहिए। फिर उसमें पात्रों का चरित्र चित्रण, यानी जो पात्र हमने देखे हैं क्या वह जो हमने नाटक लिखा उसी के अनुरूप वो पात्र आपस में बातचीत कर रहे हैं। फिर वाद संवाद जो होता है, यानी जो पात्र और कैरेक्टर है वो अच्छी तरीके से वाद संवाद कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये भी क्या रहेगा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अगला जो रेडियो नाटक होगा उसमें ध्वनि यानी म्यूजिक का बहुत एक विशेष महत्व होता है, यानी आपकी जो ध्वनि रहेगी या कह सकते हैं जो म्यूजिक है उसका एक विशेष महत्व रहता है, और उसमें जो हम ध्वनि यूज करेंगे, जो यानी म्यूजिक यूज करेंगे, उसका एक कह सकते हो एक विशेष महत्व है। म्यूजिक के बिना क्या हमें जो चीज़ें दिखाई नहीं दे रही हैं, जिन चीज़ों को हम मान लीजिए जैसे मैंने आपको बताया झरना बह रहा है, नदी बह रही है, रेलगाड़ी चल रही है या कोई कुछ हो रहा है, तो हम उसको मात्र ध्वनियों के द्वारा म्यूजिक के जरिए वहाँ पर प्रस्तुत करते हैं। यही रेडियो नाटक की कह सकते हैं खूबसूरती भी है कि उसमें किसी भी परिदृश्य को, किसी भी वातावरण को दिखाने में क्षमता है, वो मात्र अपने म्यूजिक के जरिए या ध्वनियों के जरिए अपने किसी भी वातावरण को आसानी से दिखा सकता है। उसके बाद जो रहेगा इतना ही देख लीजिए। अगला जो मेन रहेगा ध्वनि इसमें इंपॉर्टेंट रहेगी।
उसके बाद जो रेडियो नाटक में आ जाओ उसमें मैं बताता हूँ ध्वनियों में काफ़ी लंबा नहीं, रेडियो नाटक जो होता है उसमें जो मूल्य प्रस्तुतिकरण पे आते हैं, क्योंकि रेडियो नाटक जो होता है उसका प्रस्तुतिकरण कई बार ठीक है, तो पेज नंबर 129 यानी पे, पेज नंबर 129 खोल लीजिए, ठीक है, पेज नंबर 129 खोल,
वॉइस बंद कर लो यार, कौन हो जिज्ञासा।
हाँ कर रहे हैं कर रहे हैं एक मिनट, पेज नंबर 129 खोल लीजिए, ठीक है, हेलो, ठीक है, पेज नंबर आगे देखिए रेड 7.6 क्या रहेगा, 7.6 आ जाइए, 7.6 रेडियो नाटक प्रस्तुतिकरण, रेडियो नाटक प्रस्तुतिकरण इस पे आ जाइए। देखो रेडियो नाटक लिखने के लिए रेडियो में तकनीक और प्रस्तुतिकरण के बारे में जानना बहुत जरूरी है। यानी रेडियो नाटक लिखने से पहले हमें क्या, उसकी तकनीक कैसे है या उसका प्रस्तुतिकरण कैसे किया जाएगा यह जानना बहुत ज़रूरी रहता है। इनका ज्ञान रेडियो नाटक को प्रभावशाली बनाता है। यानी अगर हमें तकनीक और सारी चीज़ों के बारे में पता रहेगा तो हमें रेडियो नाटक में लिखने में आसानी रहेगी और एक प्रभावशाली नाटक बनेगा। और श्रोता नाटक को लंबे समय तक याद रखेगा तथा उसको बहुत नाटक बहुत या, याद भी रखता है। श्रोता तक पहुंचने से पहले आपको नाटक का प्रस्तुतिकरण यानी प्रस्तुत करता है, यानी जो प्रोड्यूसर है को भी देखना और समझना होगा। यानी प्रोड्यूसर यानी जो उसको प्रस्तुत करने वाला व्यक्ति है उसको भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रख के रेडियो नाटक को प्रस्तुत करना पड़ेगा या रेडियो नाटक को बनाना पड़ेगा। यानी जब आप रेडियो नाटक लिख रहे हैं, ध्यान रखना, जब आप रेडियो नाटक लिख रहे हैं तो रेडियो नाटक में इस चीज़ का विशेष तौर पर कहीं कहीं आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि रेडियो नाटक को जब प्रस्तुत किया जाएगा यानी जब उसको टेलीकास्ट किया जाएगा तो टेलीकास्ट करने वाला जो व्यक्ति है उसको भी ध्यान में रखना पड़ेगा। आपका ज्ञान, नाटक का निर्देशक, तकनीक, प्रस्तुतिकर्ता, उसकी शैली, ये लाभकारी आपके लिए, यानी जो नाटक का में आपके लिए तकनीक के बारे में आप कितना जानते हैं, उसका निर्देशन कैसे करेंगे, उसका मंचन कैसे करेंगे, उसमें कौन-कौन सी तकनीक प्रस्तुत करेंगे, ये सारी रेडियो नाटक को प्रस्तुत करने में बहुत ज़्यादा उपयोगी सिद्ध होंगी। ये बातें रेडियो नाटक के कलाकारों के अभिनय में सहायक होती हैं। अगर मान लीजिए रेडियो नाटक में प्रस्तुत किया जा रहा तो जो पात्र है वो कैसे बोलेंगे, उनकी आवाज़ को कैसे रिकॉर्ड किया जाएगा, आवाज़ मंच तक कैसे जाएगी या उनका माइक कैसे लगाना है, ये सारी बातें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती हैं। कहने का तात्पर्य है प्रस्तुतिकरण का ज्ञान पहुंचना, यानी प्रस्तुतिकरण जो होता है यानी रेडियो नाटक का प्रस्तुतिकरण का मूल उद्देश्य क्या है, पाठकों को, प्रस्तुतकर्ताओं को, कलाकारों को और संपादकों और श्रोताओं को, यानी इन लोगों, इन लोगों तक ध्यान से रखिएगा, इन लोगों तक, चाहे नाटककार, पाठक कौन है, यानी नाटक को जो पढ़ रहा है, अगर छपा हुआ नाटक है, प्रस्तुतकर्ता जो है या कलाकार है, जो संपादक है या श्रोता है, इनको कहीं न कहीं इसको टारगेट करके किया जाता है। आइए देखते हैं प्रस्तुतिकरण के क्या-क्या तरीके हैं, तकनीकों के उपयोग किए जाते हैं। सबसे पहले जो रेडियो नाटक को प्रस्तुत किया जाता है, वाचिक अनुभव। वाचिक अनुभव का मतलब होता है कि उनमें जो अभिनय किया जाता है बोलचाल के द्वारा ज़्यादा अभिनय किया जाएगा, बात के जरिए ज़्यादा अभिनय होगा।
व्याख्यातिक तथा पुनर्विधि नहीं, फ्लैशबैक। फ्लैशबैक का मतलब होता है कई बार जैसे कोई फ्लैशबैक में चला गया, अरे मैं पाँच साल का था, पाँच साल में ऐसा हुआ था मेरे साथ, तो फ्लैशबैक में चला जाएगा, पूरी स्टोरी चलने लगी। इस प्रकार से भी प्रस्तुत। संयुक्त दृश्य कम होना, यानी संयुक्त दृश्य कम कम होना का मतलब कई बार रेडियो नाटक में क्या रखते हैं कि ज्वाइंट जो दृश्य एक साथ जोड़ के हम दृश्यों को वहाँ पर दिखा नहीं सकते हैं। कई बार टीवी पर तो दिखा सकते हो कि वहाँ पर भी ऐसे हो रहा, वहाँ पर ऐसे हो रहा, लेकिन रेडियो पर क्या आप ज्वाइंट दृश्य नहीं दिखा सकते हैं, कम हो रहते हैं। अन्य स्वप्न शैली या स्वरों की पुनरावृत्ति या गूंज, इसको भी कहीं हमें ध्यान रखना पड़ता है। स्वरों की पुनरावृत्ति ना हो या कैसे करनी है, ये सारी चीज़ों का रेडियो पर नाटक प्रस्तुत करने से पहले हमें ध्यान रखना पड़ता है। अब पहला जो हमारा होगा वाचिक अनुभव, वाचिक अनु अभिनय, वाचिक अभिनय कैसे होगा ध्यान दीजिए। या यह बात हम अच्छी तरह से जानते हैं कि रेडियो नाटक में दृश्य का अभाव है, यानी हमें पता है कि रेडियो नाटक में क्या है, दृश्य नहीं दिखाई देंगे, विजुअल्स नहीं जाएंगे उसमें, ठीक है। अतः प्रत्येक स्थिति में या वातावरण का प्रत्येक पहला वाचिक अभिनय होगा, यानी जब रेडियो नाटक स्टार्ट होगा तो उसमें मात्र और मात्र उसमें जो करेक्ट पात्र होंगे वो अपनी बातों को बोलेंगे, ठीक है, इसका इसी से स्टार्ट होगा। इस प्रकार वाचिक अनुभव तकनीक की दृष्टि से सरल, मुख्य और महत्वपूर्ण होना, यानी जो तकनीक की दृष्टि से बहुत महत्व, यानी मान लो कि आप रेडियो नाटक आपका शुरू हो रहा तो उसमें जितने पात्र हैं ना वो बोल कैसे रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रभावशाली होता, कैसे कर रहे हैं। उच्चारित शब्दों द्वारा मन, मानसिक और आंतरिक भाव की अभिव्यक्ति की जाती है, यानी जो आपका रेडियो नाटक में आपके जो पात्र बोल रहे हैं उससे पता चल जाएगा कि आपके पात्र जो कैरेक्टर हैं वो उनकी मानसिकता कैसे है, उन कैसे हैं, या उनका कह सकते हैं उनके महत्वपूर्ण क्या है, यानी उनके भाव कैसे हैं, इन चीज़ों को हम जान सकते हैं। पात्रों का अंक संचालन, वेशभूषा, सुख दुख, गम या गुस्से का प्रतिमूर्ति किया जाए, यानी पात्र जो बोल रहे हैं उनके स्वभाव को जान करके, उनको बातचीत के जान करके हम उनमें कई सारी चीज़ों को जान सकते हैं। यानी सबसे पहले जब रेडियो पर नाटक प्रस्तुत किया जाता है, वाचिक अनुभव यानी बोलचाल करके जो अभिनय हो रहा है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, और रेडियो नाटक की स्टार्टिंग इसी से ही की जाती है, ठीक है। वाचिक अभिनय के कुछ उदाहरण हैं जो यहाँ पर लिख रखे हैं। अभिनय जैसे रेडियो नाटक, अगर कोई भी रेडियो नाटक स्टार्ट होता है ना तो उसमें जो पात्र हैं, जो हमारे कैरेक्टर हैं, वो आपस में क्या करते हैं, बातचीत करते हैं। क्या करते हैं, आपस में बातचीत करेंगे एक दूसरे से, और इसी से क्या होता है, रेडियो नाटक की स्टार्टिंग होती है। उसके बाद आप देखोगे इसमें जो फ्लैशबैक वाला है, फ्लैशबैक जो इसको बोलते हैं, फ्लैशबैक में कई बार चला जाता है। देखो फ्लैशबैक तकनीक का प्रयोग दूरदर्शन पर भी किया जाता है, रेडियो में कई नाटकों पर इसको प्रभावशाली ढंग से प्रस्तुत, फ्लैशबैक वाला जो होता है।
आगे बढ़ती हुई कथा को रोक करके किसी पात्र की पुरानी स्मृतियों को में ले जाना ही फ्लैशबैक। यानी कोई पात्र है वो अपनी कोई कहानी सुना रहा है तो उसको हम, आपने कई सारी मूवियों में देखा होगा, फिल्मों में देखा होगा कि वो जो पूरा जो कहानी है शुरू में सबसे पहले लास्ट वाला दिखाते हैं, ठीक है, लास्ट वाला दिखा करके पूरा सस्पेंस क्रिएट करते हैं और बाद में बताते हैं कि चीज़ों को क्यों बोल रहा था, कि ऐसा क्यों हो रहा था। मान लीजिए कि ऐसा होता कि अगर कोई व्यक्ति है डाकू बन गया है, ठीक है, डाकू बन गया है, उसके शुरुआत में उसमें बहुत जुल्म ढहे तो डाकू के, तो ऐसे शुरू में डाकू का रूप ही दिखाएंगे, बाद में उसका जन्म होता है, ऐसे रहा वैसे रहा, उस, कह सकते हैं कि गुंडों ने उस पर अत्याचार किए या अन्य लोगों ने अत्याचार किए, तब जाके वो डाकू बन गया। इस प्रकार के कहते हैं कि फ्लैशबैक में जा करके कई बार उसमें स्टोरी को दिखाया जाता है। फ्लैशबैक का आरंभ विशेष संगीत से किया जाता है और किसी पुराने संगीत या, या अंक की पुनरावृत्ति ना हो। यानी जब फ्लैशबैक की शुरुआत की जाती है तो हम उसमें पुराना म्यूजिक यूज करते हैं, क्योंकि जब हम 50 साल के बाद, दो साल, तीस साल के बाद, 15-20 साल के बाद किसी चीज़ को बताते हैं, जो पुराने म्यूजिक होते हैं उसी के जरिए हम प्रस्तुत करते हैं, ताकि हम पुराना यानी हम पास्ट का दिखा रहे हैं तो पास्ट में जो म्यूजिक यूज है, 90 के म्यूजिक है, 70 के, 80 के जो म्यूजिक होते हैं, उन म्यूजिकों का हम फ्लैशबैक में दिखाने के लिए क्या करते हैं, यूज करते हैं। और किसी घटना की जब वर्तमान में वापसी होती है, अर्थात जिसमें घटनाएं वर्तमान में काफ़ी लंबी होती है, तो हम नया जो म्यूजिक है, प्रेजेंट टाइम का म्यूजिक होता है, उसका फ्लैशबैक रखना जरूरी है, क्योंकि मूल कथा का सूत्र आँच न आने के लिए फ्लैशबैक है। यानी फ्लैशबैक जो होता है वह रेडियो नाटक एक महत्वपूर्ण पात्र है। रेडियो नाटकों में हम फ्लैशबैक देखते हैं। फ्लैशबैक का मतलब है कि रेडियो नाटक या नाटक में जब कोई पात्र अपनी बीती हुई घटनाओं का जिक्र या बताता है तो उसी को क्या फ्लैशबैक बोला जाता है। उसके फ्लैशबैक के बाद हम क्या देखेंगे, इसमें जो आएगा मोन्टेज, यानी कह सकते हैं इसमें देखो रेडियो नाटक के लिए तकनीक की दृष्टि से विभिन्न प्रयोग किए जाते हैं। उपयोग इसमें है कि रेडियो नाटक में सशक्त माध्यम, यानी रेडियो नाटक क्या है, एक प्रकार से देखोगे कि व्यक्ति का क्या है, एक सशक्त माध्यम है। इसमें देखो एक तकनीक आमतौर पर फिल्मों में विशेष रूप से दूरदर्शन से सफल है। यानी रेडियो जो नाटक आया है ना, रेडियो नाटक से दूरदर्शन पर नाटक प्रस्तुत किए जा रहे हैं, यानी उसी से गया। किंतु नाटककार रेडियो पर तकनीकों को आजमाने से नहीं चूकते हैं। यानी रेडियो पर जो तमाम तरीके की जो तकनीक यूज की जाती है, उन तकनीकों का हमें क्या करना चाहिए, यूज करना चाहिए। जैसे लाइट का कैसे यूज करना है, कैमरे का कैसे यूज करना है, लाइटिंग कैसे रहेगी, कैमरा कैसे रहेगा, आवाज़ कैसे जाएगी, आवाज़ कैसे रिकॉर्ड की जाएगी, ये भी क्या रहता है कि जो रेडियो नाटक होते हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा क्या रहता है, महत्वपूर्ण है। क्या रहता है बहुत ज़्यादा, ठीक है। दृश्य छोटे हैं बड़े हैं, इन दृश्यों को जोड़ने के लिए मान लो क्या जब रेडियो नाटक प्रस्तुत बनता है ना तो अलग अलग रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है। आपने पाँच मिनट रिकॉर्ड किया, फिर पंद्रह मिनट रिकॉर्ड किया, फिर बीस मिनट रिकॉर्ड किया, तो रिकॉर्ड करने के बाद इनको क्या आपस में जोड़ा जाता है, यानी एडिटिंग की जाती है। रेडियो नाटक में क्या रहता है कि एडिटिंग भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। यानी रेडियो नाटक जब प्रस्तुत किया जाता है, जब उसको बनाया जाता है तो उसमें अलग अलग पार्टों को अलग, आपने अलग अलग पार्ट बना लिए तो उनको क्या जोड़ा जाता है, एडिटिंग की जाती है। एडिटिंग भी क्या रहती है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहती है। मौज, मौज क्या मतलब क्या होता है कि इन नाटक में अभी देखिए मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पर जो इन्होंने एक मिनट रुकिएगा, ये seven point seven point six point four में आ जाइए, ठीक है। इसमें क्या रहता है, रेडियो पर नाटक केवल सना जा सुना जा सकता है, इसलिए किसी स्थिति में ना सुनने की स्थिति में स्थान छोड़ दिया जाता। यानी इसमें बीच में क्या होता है कि मान लो जैसे अगर कोई व्यक्ति बोल रहा है, जैसे मैंने कि दो व्यक्ति आपस में बातचीत कर रहे हैं, तो आपको कैसे दिखाओगे, तो जैसे मैं बोला तो बीच में थोड़ा सा गैपिंग रखनी पड़ेगी, तभी तो अगला स्टार्ट करेगा, नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि दूसरा, यानी बीच में क्या रहता है, आपको स्पेस देना रहता है, ठीक है। यानी रेडियो नाटक में क्या रहता है, आपको स्पेस रखना पड़ेगा। जैसे एक पात्र अपनी बातों को ख़त्म करता है, दूसरा जो कैरेक्टर होगा वो अपनी बातों को बोलना स्टार्ट करेगा, दोनों में क्या रहेगा, आपको थोड़ा सा गैपिंग देनी पड़ेगी। क्या देनी पड़ेगी, गैपिंग। इसे खामोशी या मौज कहा जाता है। विशेषज्ञों का मत है सही स्थान पर एक खामोशी मौज का खाली बैठने के लिए नहीं छोड़ा जाता। देखिए आइए मौज कैसे, यानी क्या होगा कि जो खाली स्थान जो छोड़ा जाता है, यानी मान लीजिए कोई एक पात्र है, एक कैरेक्टर है, अपनी बातों को बोल रहा, तो उसने अपनी जब बातें ख़त्म करेगा तो बीच में थोड़ा सा स्पेस रखना जरूरी है, ताकि हमारा जो सुनने वाला जो श्रोता है उसको आसानी से समझ में आए कि एक व्यक्ति ने बात बोल पूरी कर दी, अब दूसरे व्यक्ति ने अपनी बात शुरू कर दी। तो ये भी बहुत महत्वपूर्ण होता है कि हमें स्पेस दे करके या कह सकते हैं उसमें विराम लगा करके या कह सकते हैं खामोशी भी बीच में आनी चाहिए, नहीं तो पता ही नहीं चलेगा कि पात्र पात्र ने अपनी बात कहाँ पर ख़त्म की और दूसरा जो पात्र था उसने अपनी बात कहाँ से स्टार्ट की है। इसको जानने के लिए बीच में मौज मौज यानी खामोशी का भी क्या करते हैं हम उसमें यूज या प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इसमें ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। इसको भी तकनीक के अन्य अंग, जैसे आ, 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 अगर कोई भी चीज़ है उसमें तकनीक के अन्य अंगों का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है, ठीक है। जो टेक्निक तक, त, जो तकनीक है, तकनीक के अन्य अंगों में अगर देखोगे तो जैसे उसमें क्या है, शैली कैसे रहेगी, या म्यूजिक जो है उसको कैसे रखेंगे, या किसी चीज़ की पुनरावृत्ति ना हो। यानी देखो उसमें अगर देखोगे स्वप्न शैली, स्वप्न शैली का मतलब होता है इस तकनीक में जो घटना है, जो संवाद है, इस तकनीक में अनुभव है, जज्बात है, उनका प्रदर्शन कैसे किया जाए, इसको प्रदर्शित नहीं होता। उदाहरण के लिए मुद्रा राक्षस में कालो, यानी क्या होता है कि जैसे कोई चीज़ है, कई सारे रेडियो नाटक जब प्रस्तुत किया जाएगा उसमें क्या रहेगा, स्वप्न शैली, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जिन्हें हमें बताना थोड़ा मुश्किल रहेगा। अब जैसे मैंने आपको बताया था ना, नाटक में सुबह का टाइम हम बता रहे हैं, तो हमें म्यूजिक चलाना पड़ेगा, यानी हमें किसी चीज़ का यूज करना। मान लीजिए उसमें आ, कि हम रेडियो नाटक में प्रस्तुत करें, रेलगाड़ी जा रही है, झरने बह रहे हैं, नदी कलकला रही है, या कोई चीज़ गिर रही है, कोई चीज़ टूट रही है, तो इनके लिए क्या करना पड़ेगा, उस टाइप का म्यूजिक हमें यूज करना पड़ेगा, ठीक है। स्वरों की पुनरावृत्ति। दूसरा क्या रहता है कि हमें रेडियो नाटक में जो रहेगा भैया स्वर, जो स्वर का मतलब होता है कि जो बात एक बार बोल दी गई है उसकी पुनरावृत्ति ना हो। क्या हो, पुनरावृत्ति का मतलब होता है कि दोबारा उसको ना बोला जाए, नहीं तो जो सुनने वाले लोग होंगे वो थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाएंगे। क्या रहेंगे, वो थोड़ा सा क्या हो सकते हैं, कंफ्यूज हो सकते हैं, या उनको समझ में नहीं आएगा कि नाटक कब समाप्त हो गया, कब कहाँ पर नाटक पहुँचा, उनको समझने में थोड़ी सी क्या हो सकती है समस्या या परेशानी, इसलिए उनको करना पड़ता है ये सारी चीज़ों को समझने के लिए, ठीक है। तो आज के लिए नाटक अगर देखोगे तो नाटकों में हम मैं देख रहे थे कि नाटक में प्रस्तुतीकरण कैसे किया जाता है। आज जितना मैंने आपको नाटक के बारे में बताया है इतना बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रहा है। अगले नेक्स्ट डे से ध्यान रखिएगा, कोशिश करूंगा मैं every day one hours BHDS 184 यानी रेडियो लेखन करेंगे, और बीच में हमें एक दिन की गैपिंग मिलेगी। पंद्रह तारीख को एग्जाम होगा, सोलह तारीख वाला जो पूरा दिन रहेगा full day, full day class चलेगी। आप फुल डे यानी बीच बीच में गैपिंग लेकर के मैं आपको बताता रहूँगा, ठीक है। गैपिंग ले लेकर के मैं क्लासें करवाता रहूँगा। अभी थोड़ी सी ज़्यादा क्लासें जो रहेंगी B H D L A one thirty eight वाली ज़्यादा रन करेंगी, क्योंकि उसका पंद्रह तारीख को एग्जाम है इसलिए, ठीक है। तो BHDS 184 के जो रहेगा फुल डे सोलह तारीख को चलेगा, पूरी मैं बुक बताऊंगा और उससे एक एक अभी भी एक एक दिन में चलेगा। और जिसको एग्जाम देना है या नहीं भी देना है इस क्लास में ज़रूर आइए, और मैं ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर बता सकूँ, ठीक है। तो इसको।